दोस्तों I C C O D I World Cup दो हज़ार तेईस के पॉइंट्स टेबल में कई बड़े उलटफेर देखने को मिल रहे हैं, जहां आज वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस का ग्यारहवां मैच न्यूजीलैंड बनाम बांग्लादेश के बीच खेला गया और इस मैच में न्यूजीलैंड ने बांग्लादेश को हराकर पॉइंट्स टेबल में पहले स्थान पर पहुंच चुकी है, जबकि बांग्लादेश को पॉइंट्स टेबल में काफी बड़ा नुकसान हो चुका है। तो ऐसे में पॉइंट्स टेबल में कौन सी टीम किस स्थान पर है और सेमीफाइनल में यहां से किस टीम को अब कितने मैच और जीतने होंगे, मैं इस वीडियो में आपको ये सारी जानकारी जो है देने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आइए चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों पॉइंट्स टेबल में दसवें स्थान पर है अफगानिस्तान। हसमतुल्लाह शाहिदी कप्तानी वाली टीम दसवें स्थान पर बनी हुई है। इस टीम ने अब तक दो मैच खेले और दो के दोनों मैच में इस टीम को हार मिली है। अभी इस टीम के पास total zero point net run rate जो है minus one point nine zero seven का। अभी सात मैच और खेले और आने वाले इन सात के सातों मैच में जीतने के साथ साथ नेट रन रेट और भी बेहतर करना होगा सेमीफाइनल में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं अफगानिस्तान अपना अगला मैच इंग्लैंड के खिलाफ खेलने वाली है, जबकि पॉइंट्स टेबल में नौवें स्थान पर है ऑस्ट्रेलिया। पैट कमिंस की कप्तानी वाली टीम ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस में उतना बेहतरीन प्रदर्शन नहीं किया, जहां इस टीम ने अब तक दो मैच खेले और दो के दोनों मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। इस टीम के पास अभी zero point net run rate minus one point eight four six का। अभी सात मैच और खेले और सात के सातों मैच में इस टीम को जीत दर्ज करनी होगी सेमीफाइनल में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं ऑस्ट्रेलिया अपना अगला मैच श्रीलंका के खिलाफ खेलने वाली है। पॉइंट्स टेबल में आठवें स्थान पर है नीदरलैंड। एडवर्ड्स की कप्तानी वाली टीम नीदरलैंड ने अब तक दो मैच खेला, दोनों मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। इस टीम के पास अभी zero point net run rate minus one point eight zero zero का, जो कि ऑस्ट्रेलिया अफगानिस्तान से थोड़ा बेहतर है। नीदरलैंड को अभी आने वाले सात मैच और खेले और इन सात मैचों में से कम से कम सात के सातों मैच में जीतना होगा सेमीफाइनल में पहुंचने के लिए। पॉइंट्स टेबल में सातवें स्थान पर है श्रीलंका। श्रीलंका ने अब तक दो मैच खेला और दोनों मैच में भी इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। श्रीलंका के पास total zero point net run rate minus one point one six one का। अभी सात मैच और खेले और इन सात मैचों में से इस टीम को सातों मैच जीतना होगा सेमीफाइनल में क्वालिफाई करने के लिए। श्रीलंका अपना अगला मैच जो है ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेलने वाली है। पॉइंट्स टेबल में छठे स्थान पर है आज का मैच हारने वाली टीम बांग्लादेश। बांग्लादेश को आज के मैच में न्यूजीलैंड ने हरा दिया, जहां बांग्लादेश अब तक तीन मैच खेली है और इस टीम को इन तीन मैचों में से दो मैच में हार का सामना करना पड़ा, जबकि एक मैच में इस टीम को जीत मिली है। यहां इस टीम के पास टोटल दो point net run rate minus में काफी खराब है। अभी छह मैच और इस टीम को खेलें और आने वाले इन छह के छह मैच में जीत हासिल करनी होगी सेमीफाइनल में क्वालिफाई करने। Points table में पांचवें स्थान पर है इंग्लैंड। जॉस बटलर की कप्तानी वाली टीम इंग्लैंड ने अब तक दो मैच खेले और इन दो मैचों में से एक मैच में इस टीम ने जीत दर्ज की है, जबकि एक मैच में इस टीम को हार मिली है। इंग्लैंड के पास टोटल दो पॉइंट, नेट रन रेट इस टीम का प्लस में है plus zero point five five three का। अभी सात मैच और खेले और इन सात मैचों में से कम से कम छह मैच में इस टीम को जीत दर्ज करना होगा सेमीफाइनल में क्वालिफाई करने के लिए। इंग्लैंड अपना अगला मैच अफगानिस्तान के खिलाफ खेलने वाली है। Points table में चौथे स्थान पर है पाकिस्तान। बाबर आजम की कप्तानी वाली टीम पाकिस्तान ने अब तक दो मैच खेले और इन दो के दोनों मैच में इस टीम को जीत मिली है, जहां इस टीम के पास टोटल चार point, net run rate plus में काफी बेहतर है plus zero point nine two seven का, जो कि इंग्लैंड से थोड़ा बेहतर है। पाकिस्तान को अभी सात मैच और खेले और इन सात मैचों में से कम से कम पांच मैच में और जीत हासिल करनी होगी सेमीफाइनल में जगह बनाने के लिए। वहीं पाकिस्तान अपना अगला मैच इंडिया के खिलाफ चौदह अक्टूबर को खेलने वाली है। Points table में तीसरे स्थान पर बनी हुई है इंडिया। इंडिया ने अब तक दो मैच खेला है और इन दो के दोनों मैच में इस टीम को जीत मिली है। इस टीम के पास अभी टोटल चार पॉइंट है, नेट रन रेट प्लस में काफी बेहतरीन है plus one point five zero zero का, जो कि पाकिस्तान और इंग्लैंड से काफी बेहतर है। सात मैच और इस टीम को खेला और इन सात मैचों में से कम से कम पांच मैच में और जीत दर्ज करनी होगी सेमीफाइनल में ऑफिशियली जगह पक्की करने के लिए। तो इंडिया अपना अगला मैच कल यानी चौदह अक्टूबर को पाकिस्तान के खिलाफ खेलने वाली है। Points table में दूसरे स्थान पर खिसक चुकी है साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका ने अब तक दो मैच खेले है और इस टीम को इन दो के दोनों मैच में जीत जबरदस्त मिली है, जहां इस टीम के पास टोटल चार पॉइंट है। तो वहीं साउथ अफ्रीका का जो नेट रन रेट प्लस में सभी टीमों से काफी बेहतर है plus two point three six zero का। अभी साउथ अफ्रीका को सात मैच और खेलने और आने वाले इन सात मैचों में से कम से कम पांच मैच में और जीत हासिल करनी होगी सेमीफाइनल में ऑफिशियली क्वालिफाई करने के लिए। टेम्बा बावुमा की कप्तानी वाली टीम साउथ अफ्रीका अपना अगला मैच नीदरलैंड्स के खिलाफ सत्रह अक्टूबर को खेलने वाली है, जबकि Points table में पहले स्थान पर है आज का मैच जीतने वाली टीम न्यूजीलैंड। केन विलियमसन की कप्तानी वाली टीम न्यूजीलैंड आज के मैच में बांग्लादेश को हराकर पहले स्थान पर पहुंच चुकी है, जहां न्यूजीलैंड ने अब तक तीन मैच खेले और इस टीम को तीन के तीनों मैच में जीत मिली है। जहां न्यूजीलैंड के पास टोटल छह पॉइंट है, जो कि सभी टीमों से सबसे ज्यादा इस टीम के पास पॉइंट है। तो इन नेट रन रेट प्लस में काफी बेहतरीन इस टीम का नेट नेट रन रेट है। अभी इस टीम को छह मैच और खेलना और आने वाले इन छह मैचों में से चार मैच कम से कम और जीतना होगा सेमीफाइनल में ऑफिशियली जगह पक्की करने के लिए।
दोस्तों।
तो ये रहा ओडीआई World Cup दो हज़ार तेईस का नया Points table, जो कि ग्यारहवें मैच न्यूजीलैंड बनाम बांग्लादेश के बाद का है। तो आपके अकॉर्डिंग आपको क्या लगता है न्यूजीलैंड और बांग्लादेश में से कौन सी वो टीम रहेगी जो टॉप फोर में Points table में सबसे पहले जगह बनाने में कामयाब हो पाएगी? कमेंट करके जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.